नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज आपको अपडेट करने जा रहे हैं वो library card से रिलेटेड है। तो अगर आपको library card इशू करवाना है तो आप कैसे इशू करवा सकते हैं, उसके लिए क्या डेडलाइन दिया गया है, वो सारा डिटेल में बताने जा रहा हूँ। प्रोसेस क्या है उसके लिए वो प्रोसेस मैं बताने जा रहा हूँ और कब से कब तक कौन सा सब्जेक्ट को जाना है इसके लिए भी जानकारी देने जा रहा हूँ। आप अंत तक वीडियो पे बने रहेंगे। जो मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें और अंत तक वीडियो को जरूर देखें ताकि हर तरह का अपडेट आपको मिलता रहे। तो चलिए यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूँ जो आपका Vocational कोर्स हो या Non Vocational Course हो, तो library के लिए आपको आपका बुक इशू करवाना है, उसका क्या नियम है, शर्तें हैं, किस तरह से आप library card इशू करवा सकते हैं। तो ये जो आपको टाइमलाइन दिया गया है वो दो जनवरी से लेकर के दस जनवरी के बीच में है। तो दस जनवरी से पहले आपको library card इशू करवा लेना है। तो library card कैसे इशू होता है, कहाँ पर library card के लिए इशू करवाना है, वो पूरा डिटेल में बता रहा हूँ। तो library जो है वो बॉयज़ सेक्शन में नीचे ग्राउंड फ्लोर पे है, तो वहाँ पर आपको जाना है। वहाँ पर जाने के बाद आपको आईडी कार्ड लेकर के जाना है। अपना आईडी कार्ड को ज़रूर लेकर के जाएंगे। जो आईडी कार्ड आपको इशू हुआ रहेगा उसी में आपका library card भी दिया रहता है। जब भी आप इशू करते हैं तो उसमें एक सप्ताह का टाइम दिया जाता है, एक सप्ताह या दो सप्ताह आप उसमें किसी तरह का एक्सटेंशन भी मिल सकता है अगर स्पेशल रिगार्ड होती है तो। तो फिर आपको वहाँ पर उसके बाद में एक सप्ताह में आपको जमा करना होता है। अगर नहीं जमा करते हैं तो वो आपका ड्यू रह जाता है। खास बात ये याद रखिएगा कि library card अगर आपका गुम हो जाता है, मतलब आईडी कार्ड में ही library card पीछे साइड में होता है, तो अगर आपको गुम हो जाता है तो फिर आपको ये काम आने वाला है। बता दें, जब लास्ट सेमेस्टर में आप निकलोगे, जब आप पूरा डिग्री करके निकलोगे, उस समय में आपको वहाँ पे क्लियरेंस करना होता है, नो ड्यूज़ कराना होता है। तो उस समय आपका library card को चेक किया जाता है। जब तक library card का आपका मोहर नहीं लगेगा, लगेगा तब तक आपका सी एल सी आउट नहीं हो पाएगा, तब तक आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट आउट नहीं हो पाएगा। मतलब किसी भी तरह का सर्टिफिकेट आपको अगर रिलीज कराना है तो आपको library card की इशू कराना ज़रूरत पड़ता है। तो अगर library card को इशू करवाना है तो इसलिए library card को आपको क्या है कि अच्छे से सुरक्षित रखना है और जब भी आप, अ, मतलब किसी तरह का बुक ले जाते हैं तो वापस रिटर्न भी करना है, नहीं तो फिर आपको वहाँ पे नो ड्यू में क्लियर नहीं हो पाएगा। तो किसी तरह का अगर आपका college जब भी छोड़ते हैं तो उस समय आपको ये नो ड्यू क्लियर करने बोलेगा library से, इसलिए library card को इशू करवाइए, करवा करके अच्छे से रखिए, क्योंकि आगे जा करके जब आपका काम आएगा उस समय आपको library card में नो ड्यू का मोहर लगना जरूरी है, तभी आगे का डॉक्यूमेंट आपको निकलेगा। तो अभी library card में इशू कब करवाना है, कौन सा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वाले को कब जाना है, तो उसका डिटेल मैं डॉक्यूमेंट के माध्यम से बता रहा हूँ, आप उसे देखिए। तो दोस्तों ये नोटिस निकल करके आया है जिसमें ये क्लियरली साफ साफ बताया गया है कि library card अगर आपको इस मतलब कि आपको बनवाना है तो दो जनवरी से लेकर के दस जनवरी के बीच में college में आपको library में जा कर के कार्ड को इशू करवा सकते हैं। मतलब उस पर अपना जो आपका library card है उसको आप इशू करवा सकते हैं, जो आपका आईडी कार्ड के जस्ट लास्ट में होता है, लेकिन उसमें आपका रजिस्ट्रेशन library में होता है। तो उसके लिए जो है सोमवार और मंगलवार, मतलब ट्यूसडे और वेडनेसडे को कौन सा जा सकते हैं, तो बीए, बीसीए और बीसीएम, तो B A, B C M और B C B C A और बी सी एम जो है वो आपको सोमवार और मंगलवार को जाना है और बाकी दूसरे को इसमें इस दिन में नहीं जाना है। अगर बुधवार और बृहस्पतिवार की बात करें तो उसमें आपको बी कॉम, बी बी ए और एम बी ए को जाना है। तो आपका बुधवार और बृहस्पतिवार को बस यही स्टूडेंट को जाना होगा जो सब्जेक्ट के हैं, बी कॉम, बी बी ए और बी एम बी ए का। वहीं पर शुक्रवार और शनिवार की बात करें तो B S C, M S C और उसके बाद में जितने भी Vocational Courses के हैं उनको शुक्रवार और शनिवार को जाना है। तो ये रहा आपका डिटेल। इस डिटेल में जा कर के आप इस दिन में जा कर के अपना library card इशू करवा सकते हैं। किसी तरह का दिक्कत होती है आप कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपका हेल्प करने का। बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।